आज हम लोग लेकर यह देखें बगमेन स्केट एक टॉप मॉडल अभी है बगमेन का इसके बारे में पुरा रिव्यू करेंगे तो हम लोग तीन दिन पहले एक मीनी ब्लॉग बनाये से याद है आप लोग ने देखा भी है बहुत सारा प्यार भी देखा है उसमें बहुत सार निजी से बहतर कोई नहीं बताते हैं हर गाड़ी के मामले में टाइम वेस्ट ना करते हैं तिरते निजी के पास अज आपको चाहिए आपका ये टॉप मॉडल के बारे में आप रिवीव बताईए और हमारे जंतों को जताईए कि क्या है लेना है या नहीं लेना है मुझे तो बात है वहले वह क्या बात है वह मुझे नहीं पता है हमारे फैमली में फिर से एक वर्गमेन आ गया है वर्गमेन स्ट्रीट 125 EX मॉडल तो आज मैं करने वाला हूं रिव्यू इस गाड़ी का पड़ा-पड में रिव्यू बताता हूं कि स्टैंडर्ड मॉडल से और इस मॉडल में क्या-क्या डिफरेंस है तो आजिए चलिया इस लॉक्त करते हैं शुरू हाँ नीजी आप बताए हम लोग ने ये दुबारा गाड़ी क्यों लिया हमारी जनता जानना चाहती है बिलकुल बिलकुल हमने ये गाड़ी को दोबारा फिर से क्यों लिया क्योंकि हमारे घर में अल्रेडी बर्गमें 125 थी अल्रेडी फिर भी हमने इस गाड़ी को हमने फिर से क्यों ले लिया रीजन यह है, हमने एक ब्लॉग बनाया था, बर्गमेन स्ट्रीट 125 के उपर, जिसमें हमने प्रोज और कॉन से दोनों ही दिखाये थे उस गाड़ी में, जिसको मैंने यूस किया था धाई साल, तो उसमें मुझे जो जो प्रॉब्लम फेस आया थी और जो जो मुझे अच्छा लगा था, उस गाड़ी के बारे में मैंने एकदम honest review दिया था, और मेरे उस ब्लॉग पे आप लोग की वज़े से बहुत ही अच्छा response मिला, तो उस वीडियो पे मुझे positive और negative review मिल रहे है थे, तो मैंने इस वज़े से मैं सोचा कि चलो, मैं फिर से इस गाड़ी को लेकर के देखता हूँ कि इसमें क्या-क्या problem फिर से आता है या नहीं आता है, तो ये गाड़ी मुझे लिए मातरे तीन दिन हो रही है और इस गाड़ी cut ये सबसे top model है, तो आईए मैं दिखाता हूँ standard model से, इस model में क्या difference है, तो देखना चाहता हूँ कि इस गाड़ी में बाके में आपको टायर 12 इंच का और थोड़ा सा चौड़ा मिलता है, अगर ये थोड़ा ज्यादा अच्छा होता है, मलब अन टॉप के तरह 110 सेक्शन का तो ज्यादा अच्छा होता, लेकि इसमें 12 इंच और 100 सेक्शन का टायर दिया गया है, तो ये एक major changes है, second changes आपके features बढ़ा दि गया है, प्लस auto start और auto stop, आप active भी लेते हैं तो उसमें भी है, लेकिन इसमें भी ये features डाल दिया गया है, तो अगर आप traffic में खड़े रहते हों, और within 30 सेक्ड़ के अंदर तो गाली auto stop हो जाती है, और आप ज़रा सा throttle देते हो, जब आपको signal green जिलता throttle देते हो, तो गाली automatic start ह हो जाती है, तो ये features add किया गया है, जिस जगे पर आपको kill switch को खटा दिया गया है, और इस गाली को इसमें थोड़ा सा chrome finish दे दिया गया है, body line में, और इसमें ज्यादा कोई major changes है नहीं, 1 kg कववेट इसमें ज्यादा add किया गया है, rest of the others, सब कुछ सेम है, थोड़ा सा changes और चीज को लेकर के वह इसके dimension के, इसका wheel base जो है, थोड़ा सा बढ़ गया है, क्योंकि इसका tire बढ़ा हो गया है, तो थोड़ा सा variant, माइनर changes आप लोग पता नहीं कर पाएंगे, और गाली को देखने से, अगर आप paper लित आएंगे, तो आपको minor changes दिखता है, तो आपका कहना ह है, कि यह bugman street जो, पहला model वाला है, उससे सिर्फ 2-3 चीज चेंज के है, बिल्कुल, बिल्कुल, मैं वही बताना चाहता हूं, कि और इस गाड़ी का price जो है, एक लाग 41,000 on road, Kolkata city में है, तो यह गाड़ी लेना क्या वर्थ है, आप उस गाड़ी और इस गाड़ी से आपको 20,000 रुपया दिया था, वो वर्थ है या नहीं है, यह आपको 6 मंत के बाद हम review करके बताएंगे गाड़ी में, जैसे और ज्यादा major changes इस गाड़ी में बिल्कुल भी नहीं है, तो नीजी इसका फ्यूर बताएं कि यह दोनो बग मैं जो पहला model है, और यह जो टॉप मॉडल इसका मैलेज सेम है, बिल्कुल आपने बहुत अच्छा question किया, देखिये हमारी जो पुरानी बग मैंने मुझे माइलेज देती है 50 अबग मैं highway और city with ride भी करता हूं और मुझे mix करके भी मुझे 50 प्लस का मैलेज आता है, और इस गाड़ी में जो changes किया गया है, तो ऐसे बता इसका मैलेज ज्यादा है, और इसका मैलेज कितना होगा, क्योंकि यह तीन दिन पुरानी गाड़ी है, तो हम चला करके पता करेंगे कि exactly यह गाड़ी कि इतनी मैलेज दे रही है, इसका performance बताईए, तो ऑन पेपर इसमें पावर घट आया है, लेकिन जब मैं इसे चला रहा जब इसको मैं चला करके यहां पे आया हूँ, क्योंकि हमने तीन दिन पहले ही इस गाड़ी को लिया है, और अभी मैं जहां पे आया हूँ, ब्लॉक बनाने के लिए तो अल्मॉस्स 20 किलोमेटर है, तो वहां से यहां तक था, मैंने जब राइड किया, तो मुझे confidence इस गाली में features एड कर दिया गया है, तो अभी तो फिलाल नहीं गाली हो सकता है, मुझे अच्छा लग रहे है चलाने में, तो इस वज़े से आपको गाली में जो confidence था, मुझे बर्गमेन को ले करके, तो basically निजी यह कहना चाहता है, इसकी चाल सेक्षी है, येस, absolutely correct, मैं कह सकता हूँ कि performance wise, ये पहले से better हो गई है, अगर जिसे थोड़ा से style पसंद है, थोड़ा से performance enthusiast है, जिनको power भी चाहिए, style भी चाहिए, और comfort भी चाहिए, तो ये one of the best choice है, लेकिन अब देखते हैं, इसको 6 मेन चलाने के बाद क्या-क्या drawback आता है, इसमें, ये क्या गाली पहले से better हो है, या उसमें कुछ ना कुछ कमी आ गई है, तो ये हमें चलाने के बात पता चलेगा, तो दिखते हैं, चला कर कि इसमें क्या-क्या कमी है, क्या बैटरी खराब हो जाती है, या कोई और कमी खराब होती है, इस बार सर्विस सेंटर कैसा है, फिछली बार मैंने सर्विस नहीं जाएगा तो जिससे आपका mindset हो जाएगा कैं में गाली लेना या नहीं लेना हमने तो ले लिए वे वापस नहीं कर तक हुआ तो हमारे साथ बने रहें चैनल पे जिन लोग पहली बार इस वीडियो को देख रहें हैं तो प्लीज जाके follow करें सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और हमसे जूले रहे हैं या डे बाई डे हम आपको अपडेट्स देते रहेंगे इस गाली के बारे में थाइंक यू पर वाचिंग इनवर्ड ब्लॉग